नेटो यानि North Atlantic Treaty Organization ये 30 देशों का एक समू है नेटो का नाम सुनकर अक्सर उन देशों की याद आ जाती है जो एक दूसरे के लिए लड़ने को तयार है लेकिन अक्सर ये कहा जाता है कि अंतरास्टी राजनीती में घरेलू हित सबसे जादा जरूरी होते हैं सबसे महत्पूर्ण होते हैं और इसी का उधारण हाल ही में देखने को मिल रहा है बीते दिनों फिनलेंड और स्वीडन ने नेटों को जॉइन करने के लिए आवेदन दिया था लेकिन अब तुर्की उनकी आवेदन का विरोथ कर रहा है आज इस वीडियो में हम इसी विवात को समझने की कोशिश करेंगे जानेंगे कि आखिर स्वीडन और फिनलेंड के शामिल होने से उनकी सदस्ता से यूरोप पर क्या प्रभाव पड़ेगा और तुर्की इनका विरोथ क्यों कर रहा है मेरा नाम है अक्षे और आपका स्वागत है दृष्टिया इसकी इस नई वीडियो में वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूप रेखा को समझ लेते हैं यानि उन बिंदूों की बात कर लेते हैं इनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे सबसे पहले वीडियो में हम खबर यानि नियूस को देखेंगे इसके बाद जानेंगे कि फिनलेंड और स्वीडन की तठस्ता नीती का क्या इतिहास रहा है साथ ही ये भी जानेंगे कि आप वो अपनी नीती में परिवर्तन क्यों कर रहे हैं और नीती में जो परिवर्तन हो रहा है उसका यूरोप पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसके अलावा तुर्की इनकी सदस्ता का विरोध क्यों कर रहा है ये भी जानने की कोशिश करेंगे और तुर्की इस पूरे प्रकरण से क्या चाहता है उसकी क्या मांग है उन मांगों पर भी बात करेंगे अंतमे निसकर्ष और एक प्राशन की भी चर्चा करेंगे जिसे आप मेंस के स्तर पर सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं ये पूरा विशय सामान ये धिन प्राशन पत्र दो से संबंदित है आप इसे अंतराश्टी संबंध भारत के हितों पर अन्य देशों की नीतियों और राजनीती के प्रभाव जैसे खंडों से जोड़ कर देख सकते हैं वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले ख़बर देख लेते हैं ख़बर दहिंदू के एक्स्पेरेंट सेक्शन से हैं ख़बर है वाय इस टर्की अगेंस्ट नेटो मेंबर्शिप ऑफ फिनलेंड और स्वीडन यानि टर्की फिनलेंड और स्वीडन की नाटो सदस्टा का विरोध क्यों कर रहा है वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले इनकी तठस्टा नीती का इतिहास देख लेते हैं तो इस पूरे विवाद की शुरुवात तब हुई जब स्वीडन और फिनलेंड ने नेटो की सदस्टा के लिए आवेदन किया और इसी आवेदन के साथ उनकी तठस्टा की नीती जो की काफी लंबे समय से चली आ रही थी वो समाप्त हो गई ये नीती शीत युद्यानी कोल्ड वार के दोरान काफी प्रचलित थी काफी महतपूर मानी जाती थी इस नीती का उस पूरे एरा के दोरान दो मुख्य उद्देश थे पहला उद्देश था किसी भी महाशक्ती के बीच लडाई से दूर रहना यानि जो दो ब्लॉक्स बने हुए थे उनके बीच जो युद्ध चल रहा था उससे दूर रहना और दोनों ब्लॉकों के साथ सौहार्दपूर संबंद बनाये रखना यानि जो दोनों समूह थे दोनों ही समूहों के साथ सौहार्दपूर संबंद बनाये रखना लेकिन अब क्योंकि दोनों ही देशों ने नेटों को जोइन करने के लिए आवेदन किया है तो उनकी नीती में अब परिवर्तन आ गया है, चलिए परिवर्तन आ गया है तो अब इनके इतिहास को भी देख लेते हैं, सबसे पहले Finland की नीती के इतिहास को देखते हैं, तो हम जानते हैं कि 1 सितंबर 1939 को दूसरे विश्विद्ध की शुरुवात हुई और इसके लगभग तीन महीने तक चला और दोनों देशों ने आपस में लड़ाई की और इस युद्ध में अंततब Finland की हार हुई और उसको लगभग अपने 10% हिस्सा गवाना पड़ा, इस युद्ध के बाद Finland ने तठस्तता की नीती अपनाई, तठस्तता की ये नीती शीत युद्ध के दौ कर दिया, जबकि वो भी यूरोप में शामिल था, इसके बाद 1991 में USSR का विगटन हो गया और शीत युद्ध समाब्थ हो गया, लेकिन Finland की ये तठस्ता नीती जारी रही, 1995 में Finland यूरोपे संग का सदस्त तो बन गया, लेकिन वो NATO का सदस्त नहीं बना, वो NATO से फिर भी दूर लेकिन Finland की इस नीती में थोड़ा बहुत परिवर्तन तब आया, जब साल 2014 में रूस ने क्रीमिया का दिग्रहन कर लिया, इसके बाद Finland ने अपने सैने खर्च में कुछ बढ़ोतनी की और उसकी नीती में कुछ परिवर्तन देखने को मिला, ये तो हुई Finland की बात, अब एक स्वीडन की नीती में कुछ विरोधा भास मौजूद है, यानि स्वीडन की नीती कुछ contradictory है, कैसे है, तो हाला कि स्वीडन के पास अपनी एक तठस्ता नीती है, लेकिन उसके बावजूद भी उसने अमेरिका के साथ एक गुप्त सुरक्षा समझोता किया हुआ है, इसके अ स्वीडन ने नाटो के कई अभियानों में भी हिस्सा लिया है, जिसमें अफगानिस्तान, लीबिया और सीरिया के अभियान शामिल है, तो इस तरह से इन दोनों की तठस्ता नीती का एक बहुत ही महत्पूर इतिहास रहा है, अब बात करते हैं कि इनकी नीती में अब इन दोनों देशों को भी डर है कि अगर रूस युक्रेन जैसे बड़े देश पर हमला कर सकता है, तो वो इन छोटे देशों पर भी हमला कर सकता है, यही कारण है कि ये देश भी नाटो की सुरक्षा प्रावधान का उपयोग करना चाहते हैं, इसका उधारण हमें एक 50% लोग ऐसे हैं जो ये मानते हैं कि फिनलैंड को नेटो में शामिल होना चाहिए, यानि युद्ध के बाद एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिला है, अभी हालगी में दोनों देशों के प्रतिनिदियों ने एक सन्युक बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि नेट नेटो सद्यसिता से छेतर की सुरक्षा और रक्षा पनाली और मजबूत होगी, यानि अगर फिनलैंड और स्वीडन नेटो में शामिल होते हैं तो इससे छेतर की सुरक्षा और जादा मजबूत होगी, ये तो हमने देखा कि इनकी नीती में परिवर्तन क्या आया है, अब स्वीडन और फिनलैंड भी नेटो में शामिल हो जाते हैं, तो इससे महाद्वीप के सुरक्षा समी करनों में बदलाव होगा, इससे नेटो को जो रूस का पस्चिमी हिस्सा है, उसकी वहाँ पर नेटो की उपस्थिती काफी जादा बढ़ जाएगी, क्योंकि फिनलैंड रूस के बीच लगभग 1300 किलोमेटर की सीमा मौजूद है, इसके अलावा इस पूरे प्रक्रिया से अगर फिनलैंड और स्वीडन नेटो में शामिल होते हैं, तो इससे नेटो को एक रणनीतिक लाब भी मिलेगा, क्योंकि बाल्टिक सागर में स्वीडन के पास एक के लिए रूस के प्रवेश द्वार के रूप में काम करता है, ऐसे में अगर यहाँ पर नेटो की उपस्थिती होगी, तो यह रूस के हितों को नुकसान पहुचाएगा, रूस के लिए खतरनाक हो सकता है, अब बात करते हैं कि तुर्की इसका विरोध क्यों कर रहा है, या जनी अगर स्वीडन और फिनलैंड को नेटो में शामिल होना है, तो उसे सभी सदस्यों की सहमति की जरूरत है, और यहीं पर तुर्की पिक्चर में आता है, तुर्की नेटो की दूसरे सबसी बड़ी सेना है, इसके अलावा तुर्की नेटो के पारंपरिक रूप से नेट में शामिल करने की बात करता रहा है, उनका समर्थन करता रहा है, तो आखिर Sweden और Finland के साथ क्या समस्या है, समस्या है उनका आतंगबाद को समर्थन, तुर्की का अरोप रहा है कि ये दोनों देश आतंगबाद का समर्थन करते हैं, तुर्की का राश्ट्रपती Erdogan के बयान की म तो स्वीडन और फिनलेंड प्रतिबंधित कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी या PKK का समर्थन करते रहें और यही वज़े है कि तुर्की इन दोनों देशों की सदस्टा का समर्थन नहीं कर रहा है अब एक बार PKK के बारे में जान लेते हैं तो PKK की स्थापना 1978 में हुई तुर्की में विद्रोग कर रहा है कुर्दों के लेकर स्थापना की मांग कर रहा है इसे में तुर्की द्वारा स्वीडन और Finland पर आरोप लगाय जा रहा है कि वो दोनों देश इन विद्रोहियों को हतियार प्रदान करते हैं इसके अलावा Sweden और Finland ने कई विद्रोहियों को शरंड भी दी है ऐसा तुर्की का कहना है और तुर्की ने लगबग 33 लोगों के लिए आधिकारिक तौर पर यानि उन लोगों को वापस भेजने का अनुरोध भी किया है लेकिन अभी तक इन दोनों देशों ने इस पर कोई निर्णे नहीं लिया है यही कारण है कि तुर्की इनका विरोध कर रहा है अब देखते हैं तुर्की चाहता क्या है यानि तुर्की की मांग क्या है तुर्की की सबसे पहली मांग यह है कि दोनों देश यानि स्वीडन और फिल्लैंड पिकेक को समर्षन करना बंद करें इसके अलावा उसकी ये भी मांग है कि पश्चीमी देश सीरियाई कुर्द समू को समर्षन देना बंद करें सीरियाई कुर्द समू उत्री सीरिया में इसलामिक स्टेट यानि आई-स के खिलाफ लड़ रहा एक समू है जिसे पश्चिमी देशों द्वारा साहयता परदान की जा रही है आर्थिक साहयता और सैने साहयता लेकिन तुर्की का कहना है कि ये समू PKK का ही हिस्सा है और 19 में जब तुर्की ने रूस से S-400 मिसाइल परणाली खरीदी थी तो अमेरिका ने तुर्की को इस पूरे प्रोग्राम से बाहर कर दिया था लेकिन अब तुर्की इस पूरे प्रक्रण का उपयोग दुबारा इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए कर सकता है तो ये तो को रणनीतिक लाब भी होगा क्योंकि उसे उसको जाधा चेत्र को कवर कर सकेगा लेकिन इसके हमें प्रतिकूल परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं यानि जिस तरह से युक्रेइन जब निटों में शामिल होने की बात कर रहा था तो रूस ने उस पर आक्रमण कर दिया ऐस इस समय में इस यूरोप में एक बहुत ही भीशन युद्ध का रूप ले सकता है ऐसे में जरूरी है कि सभी पक्ष एक साथ एक मंच पर आकर पूरे मुद्दे को एक कूटनीतिक धंग से सुलजाने पर जोर दें ताकि मध्यस्थ और डिप्लोमेसी से इस पूरे विवाद क सुलजाया जा सके अब एक प्रश्ण की बात कर लेते हैं प्रश्ण मेंस का है और आप लगभग 200 शब्दों में इसके आंसर को लिखने की कोशिश कर सकते हैं प्रश्ण है हालिया उधारण की सहायता से सपस्ट कीजिए कि नेटों की विस्तारवादी और ओपन डौर नीती उसके समक्ष क्या चुनोतिया उत्पन कर रही है यानि आपको कुछ ऐसे उधारण देने हैं जो यह बताते हैं कि नेटों की जो विस्तारवादी नीती है और ओपन डौर पॉलिसी है वो किस तरह से उसके सामने चुनोतिया उत्पन कर रही है मुझे आशा है कि आपको इस के माध्यम से जिन भी बिंदों पर बात की गई है वो समझ में आएंगे उगर आपके प्रश्न पत्र में इससे सम्मंदित कोई भी सवाल आता है तो आप उससे आसानी से हल कर सकेंगे धन्यवाद